दोस्तों, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन जो योजना थी उसको लेकर एक बहुत ही बड़ा अपडेट यहाँ पे आ चुका है। दोस्तों, जितने भी लोगों ने उसमें रजिस्ट्रेशन कराया था, जैसा कि मैं आपको बता दूं, इस योजना के अंतर्गत आपको तीन हज़ार रुपये का पेंशन जब आपकी एज साठ वर्ष की हो जाती उसके बाद में आपको यहाँ पे तीन हज़ार रुपये का जो है पेंशन गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाता। तो इस योजना में जो भी कंट्रीब्यूशन आपके अकाउंट से जो लिया जा रहा था गवर्नमेंट के द्वारा, तो उसको लेकर बहुत से लोग भी यहाँ पे परेशान हो चुके थे। तो इस योजना में बहुत सारे लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराए थे, लेकिन जब उनके अकाउंट से जब ये गवर्नमेंट के द्वारा पैसा ऑटो डेबिट होने लगा तो उनको इससे परेशानी होने लगी। तो इसमें जब उन्होंने इसमें नाम वापस लेना चाहा तो इसमें पहले इसमें कोई ऐसा ऑप्शन नहीं था कि आप सेल्फ से इसको क्विट कर सकें और आपका जो भी पैसा कटा है वो आपके अकाउंट में वापस आ जाए। लेकिन अब इस योजना में ऐसा एक ऑप्शन गवर्नमेंट की तरफ से दे दिया गया है जिसमें आप सेल्फ से क्विट कर सकते हैं, या किसी की गवर्नमेंट जॉब लग गई है तो उनको भी इस योजना को यहाँ पे छोड़ना पड़ेगा, यानी कि बंद करना पड़ेगा, क्योंकि उनको सरकारी पेंशन मिलेगी तो इस पेंशन का लाभ उनको नहीं दिया जाएगा। तो उनको कैसे बंद करना है, और अगर आप खुद से अपना अकाउंट में से पैसा नहीं कटवाना चाहते हैं, आप भी अगर इस योजना में से अपना नाम वापस लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करें। और साथ ही चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि ऐसे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आगे भी सबसे पहले मिलती रहे। तो बाकी प्रोसेस मैं आपको अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे दिखाता हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना की ऑफिशियल वेबसाइट है। जब आप यहाँ पे आओगे तो आपको यहाँ पे सर्विसेज वाले ऑप्शन में आ जाना है, तो आपको यहाँ पे सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आप सेल्फ एग्जिट का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आपकी डेथ, किसी की डेथ हो चुकी है तो आप डेथ केस में भी यहाँ पे एग्जिट उनका कर सकते हैं। तो इसमें कैसे एग्जिट करना है आपको, यहाँ पे जैसे ही आप सेल्फ एग्जिट पे क्लिक करोगे ये यहाँ से रीडायरेक्ट हो जाएगा इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो यहाँ पे आप एक चीज़ का ध्यान रखना है, आप सीएससी के माध्यम से ही लॉगिन करें तभी आप इसमें एग्जिट कर पाएंगे। तो किसी भी सीएससी सेंटर पे जाके आप इसे करा सकते हैं नज़दीकी पे। आपको यहाँ पे सीएससी से लॉगिन करना है, अपने आईडी पासवर्ड यहाँ पे डालने हैं, कैप्चर यहाँ पे डालना है और सिंपली लॉगिन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे ये कैप्चर टाइप कर देते हैं आईडी पासवर्ड डाल के, और इसके बाद में इसको लॉगिन पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पे साइन इन पे क्लिक कर देंगे तो ये इसका जो ऑफिशियल साइट है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, ये साइट यहाँ पे अभी ओपन हो रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक बार फिर से यहाँ पे क्लिक करते हैं। हाँ, ये देख सकते हो यहाँ पे डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो चुका है। टोटल साठ रजिस्ट्रेशन हमने यहाँ पे लोगों के किए हुए हैं। कुछ के नाम आप यहाँ पे नीचे देख सकते हो और यहाँ पे किस डेट में हुआ है वो सब यहाँ पे कुल मिला के यहाँ पे टोटल साठ रजिस्ट्रेशन यहाँ पे किए गए हैं। तो इनमें से अगर मैं किसी का आपको एग्जिट करके दिखाऊं, यहाँ पे एक चीज़ और ऑप्शन दे दिया गया है, अगर आप यहाँ पे क्लेम स्टेटस चेक करना चाहते हो, यानी कि देखना चाहते हो आपका कितना पैसा अब तक कट चुका है, कितना जमा हुआ है, तो वो भी ऑप्शन आपको यहाँ पे सर्विसेज वाले ऑप्शन में यहाँ पे मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको एग्जिट केस का ऑप्शन भी यहाँ पे दिया हुआ है और कार्ड को प्रिंट करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। साथ ही अकाउंट स्टेटमेंट का ऑप्शन भी यहाँ पे दिया हुआ है। बस आपको यहाँ पे जो श्रम योगी मानधन योजना का जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर आपको दिया गया है वो आपको यहाँ पे डालना है और उसके बाद में नेक्स्ट वाले कॉलम में यहाँ पे आपको वो नाम डालना है और यहाँ पे सब्सक्राइबर का नाम डालना है और यहाँ से आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, ओटीपी के माध्यम से आपको कैप्चर टाइप करके सबमिट कर देना है। तो आपका जितना भी पैसा कटा है वो सारी स्टेटमेंट आपको यहाँ पे दिख जाएगी। साथ ही अगर आपको किसी केस में इसको एग्जिट करना है, आपकी गवर्नमेंट जॉब वगैरह लग गई है और आप इसे एग्जिट करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे एग्जिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और सेम प्रोसेस यही आपको फॉलो करना है और आपका यहाँ से एग्जिट हो जाएगा। और साथ एक चीज़ और दी इसमें बता दूं मैं आपको कि आपका जितना भी पैसा कटा है वो सात दिन के अंदर ही आपको यहाँ पे देख सकते हो वॉलंटियर एग्जिट का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे सेम प्रोसेस फॉलो करें, आपको नंबर डालना है। और यहाँ पे एक चीज़ फिर से आपको दिखा रहा है कि तीन हज़ार रुपये जो पेंशन है वो साठ साल के बाद में आपको दी जाएगी, तो आप इसे क्यों एग्जिट करना चाहते हैं। इसको अगर फिर भी आप करना चाहते हैं तो आप ओके पर क्लिक करके यहाँ से कर सकते हैं। आपको यहाँ पे आपका जो भी श्रम योगी मानधन योजना का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो यहाँ पे डालना है और इसके बाद में अपना नाम डालना है, यहाँ पे जेंडर चूज करना है और नीचे ओटीपी के माध्यम से आपको कैप्चर टाइप करके इसको एग्जिट कर देना है। इस पे, इस बात करें इसके पैसे आने की तो सात दिन के भीतर इसका जितना भी अमाउंट आपके अकाउंट से काटा गया है वो आपके अकाउंट में रिफंड कर दिया जाएगा गवर्नमेंट के द्वारा। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी जानकारी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। साथ ही अगर चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि ऐसे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आगे भी सबसे पहले मिलती रहे। So guys, thank you for watching this video.